अब आपको अच्छी तरह से ताकत लगा के इसे यह साउंड सुना आपने कट करके वॉलकम बैक फ्रेंड कैसो आप लोग सभी तो आज हम सिखेंगे जो आरजे 45 कनेक्टर है उसका लगाने का सही तरीका तो मार्केट में दोस्तों आप जब भी देखेंगे तो आपको दो तर कनेक्टर जिसमें आगे के साइड से आप देख सकती यहां पर एक कटाउट रहता है जिसमें सारा जो आयर है वो पास हो जाता है और आपका जो कनेक्शन है वो करना बहुत ही इजी हो जाता है इसके अलावा आपको यह पंचिंग टूल चाहिए होगा जिससे हम पंच गें मैंने यहाँ पर कैटसीज क्या चोटा सा टुक्रा लिया है दिखाने के लिए कि के कैसे किनेक्ट करते है तो सबसे पहले जो है आपको कुछ इस तरीके से इसको छील लेना है चीलने की बाद जैसे कि देख सकते यह है शील डेडड गासिख्स तो यह इसका जो सील टोटल आट और और चार प्यार और इसमें सेंटर में जो प्लास्टिक है इसका सेपरडर है जो इस चारो कनेक्शन को अलग रखता है तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से आपको छील लेना है उसके बाद सेंटर का जो प्लास्टिक है इसको आपको काट देना है उसके बाद इस तरीके से आपको सीधा करना पड़ेगा आयर को तो सारा जो आयर है मैंने कुछ इस तरीके से सीधा कर लिया है अब इस तरीके से सीधा करने के बाद आपको इसको align करना है मतलब इसका जो color code है वो आपको कर लेना है तो मैं जालता है जो color code यूज करता हूँ वो है white, green उसके बाद डालता हूँ मैं green green हो गया अब डालना है orange color code ऐसा नहीं कि मैं जो use कर रहा हूँ आपको भी वो ही use करना है पस आपको ध्यान रखना है कि मैं एक पर आपको एक चीज अच्छी तरह से बता देता हूँ कि color code ऐसे अच्छी कि काम क्या करता है काम कैसे करता है तो माल लिजे यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, है top 8 हो गया आपका वायर तो जिसमें data जाता है वह जाता है Doo ऑबंच 21 आपको यह जहां पर दूबर टिन नमबर और पर इसमें डेता जाता है जादा तर हम इंटरनेट यूज करते हैं तो इसी जो चारो वायर है इसमें डेता जाता है तो आपको ये धन रखना है कि ये जो चारो वायर है वो दो प्यार में होना चाहिए माल लीजिए मैं ये सबसे पहले मैंने यूज किया white green और green इसको यूज किया उसके बाद orange लिया मैंने तो उसके बाद आपको ये orange और white है इसको आपको 6 नंबर पे रखना है तो बीच में ये एक पेर हो गया दूसरा जो पेर है ये हो गया उसके बाद तीसरा ये चार नंबर तो ये जो चार पेर हो गया हमारे जो डेटा जाता है बो जाता है एक दो तीन और छे तो हमको ध्यान रखना है कि एक दो तीन और छे जो दो पेर में ही जाना चाहिए क्योंकि अगर सेम पेर में नहीं जाएगा, तो data जो है, बोट डिस्टरव होगा, और आपका जो speed है, वो कम भी हो सकता है, और internet जो है, वो नहीं भी चल सकता है. इस चीज का आपको ध्यान में रखना होगा कि ये जो दो पेर है इसी में हमारे डेटा जाएगा तो इसको आपको क्या करना है एक दो तीन में हमने इसको रख लिया और जो छे नंबर होगा उसमें हमको ये औरेंज डालना है और IP कैमरे में क्या होता है ये चारो जो पेर है इ इसमें जाता है power, इसमें जाता है power, आइपी कैमरा में यह जो last two pair है, इसमें जो है power जाता है, यह जो एक pair रह गया, blue और blue white, ऐसा नहीं है कि यह गम बिलकुल भी काम नहीं आता, लेकि नौर्माल जो हम यूज करते हैं, उसमें इसका काम नहीं आता, तो आपको color cut आप जो भी यूज़ करें आपको यह ध्यान रखना है कि एक, दो, तीनौर छे दो प्यर में रहना चाहिए ठीक है मतलब यह जो 3 और छे है यह जो प्यर है ओरेंज का इसको आपको 3 और 6 में रखना है बस कीशीज़ है यह आप समझ गहें तो आपको बहुत ही easy हो जाता है connection मैं जो color code use करता हूँ मैं ज़्यादा दर color code use करता हूँ वो है सबसे पहले मैं रखता हूँ green white उसके बाद green उसके बाद orange उसके बाद blue उसके बाद blue white उसके बाद orange white उसके बाद grey white और last में जो है grey तो यह है मेरा color code जाद दर में यूज़ करता हूँ जरूर नहीं है कि आपको भी इसी color code यूज़ करना चाहिए आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं लेकिन आपको इस चीज के ध्यान रखना है जो मैंने अभियाभी आपको बताया फिर इसको हम सीधा करके cut कर लेंगे और आप अगर beginner हो तो आपके लिए बहुत easy होगा यह जो pass through connector है जिसमें से यह cut out है देख सकते हैं यह use करना आपके लिए easy होगा लेकिन आप थोड़ा बहुत professional हो आप बहुत दिनों use किया है तो आपको यह जो connector है यह use करना चाहिए इसको use करने के लिए आपको एक right shape में इसको cut ना पड़ता है ताकि connector जो है अच्छी तरह से दिखे खरब ना लगे तो बैतर होगा आप अगर beginner हो तो आपको यह जो pass through connector है इसको use करना चाहिए यह जो है आपका काम easy कर देगा तो अभी इसको अंदर डालना है connector को जो है कुछ इस तरीके से आपको पकड़ना है और इसके अंदर डालन है देख सकते हैं यह जो है अभी उपर से निकल रहा है सारा जावयर ठीक है तो यह हो गया आप जैसे की देख सकते ही यह हो गया और आपको क्या करना है इस punching tool में इसको डालना है कुछ इस तरीके से डालना है यहाँ देख सकते हैं इसका एक shape बना हुआ है तो इस shape में आपको align करके डालना है दूसरी तरफ इस तरीके से निकल जाएगा तो आपको कुछ इस तरीके से अंदर टक डालना है अब यह अंदर और नहीं जाएगा अगर आप push करेंगे तो भी यह अंदर नहीं जाएगा क्योंकि यह सही position में अभी आ गया है आप आपको क्या करना है अब आपको अच्छी को आपको अगर निकलने का कोषिस करेंगे तो यह नहीं निकलेगा यह हमारा ready हो चुका है हम क्या करेंगे इसका जो आगे का जो wire है समझ में घालना है दूसरी तरह भी samsung connection होगा लेकिन इस तरफ हम क्या करेंगे य?, यह हमारा rj-45 अजो है एकडम ready हो गया है और उमीद है पुराना Connector है जो आप कह सकते है Professional Connector है तो इसका हम यूज करेंगे और दिखाएंगे इसको कैसे Connect करते हैं तो दूसरी तरफ हमने वसी तरीके से जो सारा ओयर है उसको हमने सीधा कर लिया और सेम कलर कोड से इसको मैचे करेंगे तो सबसे करने आपको कुछ सही तरीके से इसको कटिंग करना पड़ेगा सही माप से अगर आपने छोटा कर दिया तो लाज तक यहां तक नहीं पहुचेगा और Connector काम नहीं करेगा और बड़ा करेंगे तो आपको क्या करना है अब इसको काट लेना है सरीन आप से काटना है छोटा वड़ा किया तो यह काम नहीं करेगा इस चीज का आपको ध्यान रखता है तो यहां पर हमने कर दिया कटिंग और हम इसको डालेंगे सेम तरीके से अंदर यह जो लास्ट पोजिशन है जैसे की देख सकते यहां पर और पुछ गया इस तरब नहीं पहुचा है तो अच्छी तरह से आपको पुछ करना है और लास्ट तक जो है और को अंदर तक डालन अब बारी है इसको पंच करने का यह रेडी हो गया तो यह जो कनेक्टर है रेडी हो गया तूमीदा दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा जो RJ45 कनेक्टर है उसको लगाने का जो सही तरीका है वो आपको समझ में आ गया होगा तो आज के लिए वस इतने हैं दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जारू कीज़ेगा चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करके जाएगा आप से मिलते हैं एक और वीडियो के साथ तब तक लिए बाई बाई दोस्तो